धार जेले के गंधवानी विधायक और पूरो मंत्री उमंग सिंगार के विरुद्ध धारा 306 का प्रकेंड दर्जह होने के विरुद्ध में कॉंग्रेस जन्रों ने राज्यपाल के नाम तेसिलदार मनावर को ग्यापन सोपा है। किन्तु कांग्रेस ने इसे राज्यितिक सडियन तरह बता कर अपने विधायक और पूरो में सियासत हो रही है तो सियासत का जवाब सियासत लगाई से ही दिया जाएगा। मेरी मा सोन्य भारदुआज साधी करने वाले थे। अचारक मेरी माने एक अदम क्यों उठाया हमें मालूम नहीं है। मनावर से लोकें दरबार की रिपोर्ट। ये हाली में हमारे माननी मंतरी उमंग सिंगार जी के बंगले में सोन्य भारदुआज नाम की महिला ने सुसाइट कर लिया था। उस सम्मंद में आज हमने मामाहिन राजपाल महदय के नाम से ग्यापन दिया है। सोन्या भारदुआज जी ने एक सुसाइट नोट दिया। उसमें अपरतेक्ष रूप से कहीं भी उमंग सिंगार जी का कोई उलेक नहीं किया गाया कि उन्होंने अत्माच्ट्या के लिए प्रिरित किया। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि उन्होंने उस प्यत्र में आईलव भी लिखा। साथ ही उनका जो पूत्र है बेसक है अटरा साल का है अरियन नाम है उनका उन्होंने एडिशनल एस पी और मध्यपरदेश के मिडिया और सीम साब को चिट्टी लिख कर आउगत कराया कि हम किसी भी तरह से उमंग सिंगार के उपर कोई संदे हम नहीं कर सकते हैं। चुकि मेरी मा मतलब जो मरतका सोनिया भारदवाज है उनके बीच में बहुत जल्दी शादी होने वाली थी और बहुत ही कॉपलिटी इंसान उमंग सिंगार जी इसलिए मेरी तरब से कोई भी हम कोई भी संदे या कोई ब्लेम या कोई सक हम उनके उपर नहीं करना चाहते है ब्रता की माता जो बुजूर्ग है वो भी अंबाला से आई उन्होंने इसपस्ट काहा कि बहुत जल्दी उमंग सिंगार जी और सोनिया जो है शादी करने वाले थे लोगडाउन के बाद में इसलिए उनके उपर कोई भी शक करना अनुचीत है साथ ही उमंग सिंगार जी जब सोनिया भारदवा जी ने अत्मात्या की उस समय उमंग सिंगार जी अपने गरज शेत्र गन्दमानी में थे और कोविट के मरीजों के लिए साहता कर रहे थे इस कंडिसन में उनके उपर कोई भी टिपडी या उनके उपर केस लगाना अनुचीत है आज मद्यपरदेश सासन के दबाव में आके मद्यपरदेश की पुलीस ने उमंग सिंगार जी के उपर IPC के धारा 106 के तहत परकण दर्ज कराने के पीछे ये पहले आदिवासी नेतरत हैं उमंग सिंगार जो आदिवासीों के लिए लड़े ज़ते हैं और आज बड़ी बात है कि उरास्टी सच्चु हैं मत्यपरदेश में वनमंत्री रहे हैं और उनकी काबिलियत को देखते हुए कहीं न कहीं आदिवासियों को डाउन करने के लिए सिवराज सरकार ने जूटा परकन उनके उपर दर्ज कराया है अपने क्या मांग की? हमने मांग की कि यह जो जूटा परकरन बनाया है जिस सुसाई नोट में कहीं भी उल्लेक नहीं है तो यह पूरी तरह जूटा है उसको समाक्ति के आजाए साथ ही आज यहां हमारी जो पहले बहन रंजना बगेल जी यहां की पहले मंत्री रही यहां से विदाहय करही बड़ी बात करती आदिवासी नेत्रोत की मैं उनको बोलना चाहता हूँ कि पहले उमंग सिंगार जी के उपर उंगली उठाने के पहले आप अपने गिराबान में जाग के देखे उमंग सिंगार वही वेखती है जिनों ने जिन महिलाओं के साथ में जामदा भूतिया में बलातकार हुआ था उन महिलाओं का सयोग किया और उनको दिल्ली तक लड़ी लड़ने के लिए गयते है और ये रंजना बगेल वही है जिनों ने जिन लोगों ने उन महिलाओं के स 40,000 से पार नहीं करते इसलिए अधिवासियों की टिपनी करना बंद करें आज वक्त है अधिवासियों का आगे बढ़ाने का आज कोई भी पार्टी हो अधिवासियों का आगे नहीं बढ़ने देती है अज 40 साल के आयू में उमंग सिंगार आज इतनी अपनी प्रसिद्दिया बता बना, बिल्कुल बिना मुले!